मस्त जाली टेकनिक लगाते हैं एक्जाम में यह जो कॉच्छन आपको पता जबी आसे एंड की वैल्यू अगेर होते हो तो हम क्या करते हैं हमारे अशंप्शन में ते उस करते हैं हम एंड की वैल्यू लेट कर लेते हैं ठीक है अब यहां पर हम लोग देखे देगे कैसे हम लोग ट्रिक्स लगा रहे हैं अब यहां पर हम लोग क्या करेंगे और दो क्वेशन लिया है मैंने सेम पेपर के सेम सेक्शन से मैट्स के यह दोनों क्वेशन भी क्या है बड़े ही सिंपल से बहुत असान से यहां पर ट्रिक्स लग रहा है ठीक है ना तो टोटल इस वीडियो के बाद आपका 10 क्वेशन मतलब 5 x 2 10 क्वेशन टोटल 0 आंड़ ये कल टो रूट x इस एक ट्रीटर दन इरो है यह अपर आपको बोला कि शॉट्टर इस बीच में क्या होगा तो एक्ष घरे कर दो कर लो कर लो अगर नहीं आता है जुगार करने तो देखों है आपर क्रेंश करते बड़ा मस्ट जुगार लेगा यहां पर क्या कर किसा आप करना पहले तो एक rough diagram बनाना कि यह है क्या यह basically है आपके पास में y square equal to x ठीक है square कर दो दोनों साइड x greater than 0 है तो y square equal to x आपके पास में क्या जाएगा इस type का एक parabola आपके पास में आ जाएगा अब यह point वाइंट कॉन साहे 3 by 2,0 तो यह आपके पास में 3 by 2 मतलब कि 3 by 2 यहां पर आएगा 1.5 तो यह आपके पास में क्या 3 by 2,0 यह आपके पास में क्या है point है ठीक है अब यह जो आपके पास में parabola है इससे आपको बताना है कि shortest distance कौन सी होईगी तो यहां से दूर जाएगा तो distances बढ़ रही है ठीक है और यहां पर क्या है distance 3 by 2 है यह जो starting वाला distance है यह origin से distance है कितना है 3 by 2 के बराबर तो आपके पास है कि यहां पर है root 3 by 2 यह भी 3 by 2 से छोटा है मतलब कि कोई भी option हमको ऐसा नहीं मिला जिसमें हमारा जो length है 3 by 2 से छोटा आ जाए ठीक है अब देखना है कि यह जो length 3 by 2 क्या यही छोटा है यह और भी कोई point है जिसमें हमारे पास में 3 by 2 से भी ज्यादा छोटा आ सकता है तो चेक करते हैं आपको क्या करना है आपको यहां पर रैंडम points लेना है यह जो आपको उसमें equation है y equal to root x की आप random points ले लो जैसे जैसे महला आप x equal to 1 ले लो तो y कितना आ जाएगा y equal to 1 आ जाएगा है ना तो x equal to 1 y equal to 1 1,1 एक point आपके पास में इस parabola के उपर में अब आप चेक करो कि 1,1 का distance क्या आ रहा है इस point P से 3 by 2,0 से ठीक है चेक करने से क्या फायदा होगा आपको options eliminate हो जाएंगे बहुत सारे क्या करो 1,1 का distance निकालो 3 by 2,0 से ठीक है 1,1 का तो आप क्या करोगे root x2 minus x1 का whole square प्लस y2 minus y1 का whole square तो यह आपके पास में आएगा यहापर भी है 0.5 का square और यहापर आएगा आपके पास में 1 है ना minus 1 का square है आपके पास में root over of 1.25 ठीक है तो root over of 1.25 आपको distance मिल रहा है 1,1 से इस point का तो इसका मतलब इससे बड़े जितने भी options है वो सारे eliminate मतलब क्या 3 by 2 eliminate हो जाएगा है ना क्योंकि 3 by 2 से छोटा आई है अब देखो 5 by 4 मतलब क्या 5 by 4 मतलब 1.25 है ना और यह क्या है root 1.25 तो root 1.25 त 2.25 और अब अगर आप ध्यहान से देखो तो यह कितना है 2.25 het all 1.1 संथिंग है clear है और यह भी देखो 1.1 संथिंग ही ह twee 11 का स्क्व geography होता है 121每 11 we get 121 से इसी यह वहलं मतलब वहल है something आएगा तो इसका मतलब यह आपका जो first option है यह correct है fourth option क्यों नहीं correct है क्योंकि यह बहुत ज्यादा तो आपके वास में root 3 by 2 sorry root root 3 by 2 comma 3 by 2 यह आपके वास में point आया अगर आप x को लेते हो 3 by 2 तो तो y कितना आएगा root x root 3 by 2 अब इसका डिस्टंस निकालो इस point से है ना x को लेते आप x को लेते आप 3 by 2 यह उल्टा लिखना पड़ेगा ठीक है ना ऐसे नहीं लिख सकते यह y अपना यह x है तो उल्टा करके लिखो 3 by 2 comma root 3 by 2 ऐसे लिखो तो इस काप डिस्टंस निकालोगे तो क्या आएगा root over of x2 minus x1 का whole square मतलब 0 plus y2 minus y1 का whole square मतलब root 3 by 2 का whole square मतलब की root 3 by 2 है ना root 3 by 2 आया ना तो हमारे पास में क्या है देखो यह जो root 3 by 2 है हमारे पास में यह distance किसके साहत आ रहा है हमारे पास में इस point के साहत आ रहा है अब देखो यह root 3 by 2 है और यह क्या है root 3 by 2 है हेमारे पास में clearly हमको समझ में आ रहा है कि हमको ऐसा कोई भी point निमीलेगा मतलब कहने मालब यह कि दो-चार और पॉइंट लेके देख लो छीगे आपको ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं मिलेगा इतना छोटा आपको पहुंच जाये वैल्यू क्योंकि देखो यहाँ पर नीचे में ट्वाइट बाई टू है और यहाँ पर नीचे में ड्वाइट बाई टू है रूट टू के व हमको हमकर मिल ही रहा है कि इसके पास पहुंच पाए अगर आपको यहां पहुंच पहुंच खाल 좀 more इसके साथ disp चलो बट क्लिर ली समझ में रहा है यह बहुत दूर यह बहुत दूर और यह कुछ जादा ही नीचे है कुछ जादा ही चोटा तो यह हमारा करेक्ट आंस नहीं पर होएगा इस तरिके से हैं मस्त जाली टेक्निक लगाते हैं यह जो को पता जब भी ऐसा कर रहें हमारे आसंप्षेशन करते हैं हम एन कभालल कर लेते हैं यह पर आपको एन की वेल्यू समिंप्रल यह जगा कर दो है दो direk ה तो n के जगा आप 5 पूट कर दो 5 का स्कोर 25 आएगा 25 माइनस 5 आपको 20 आएगा 5 का स्कोर 25 आएगा 25 माइनस 5 आपको 20 आएगा 20 प्लस 41 आपको 61 आएगा तो P5 की वैल्यू कितने हो गए आपकी P5 की वैल्यू हो गए आपको 61 दूसरा आपका आपका सकतो 3 की value put कर दो तो 3 square 9, 9 minus 3 कितना होगा 6, 6 plus 1 कितना होगा 41 तो यह कितना होगा आपका समय है P3 कितना होगया 9 minus 3, 6, 6 plus 41 आपका होगया 47 तो यह आपका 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 47 clearly समझ में आ रहा है कि 61 हमारे पास में क्या प्राइम नंबर है 1 से divide होगा और किसे होगा यह नहीं 61 से होगा और कुछ हैं नहीं divide करने के लिए और 47 भी हमारा prime number clearly समझ में आ कि हमारा क्या है P3 और P5 दोनो true है मतलब कि option 4 यहाँ पर हमारा correct निकल के आता है तो कुछ नहीं करना था यार हम जो assume करते है n की value वहाँ पर कि हमको यही जो questions options में दिया है उसी को put कर लो और वो निकालो quantity के आ रही है उसको फिर आप चेक कर लो prime area नहीं है simple सा हमारे पास में simple सा जुगारता और यहां पर हमारे पास में क्या है shortest उसे निकालना था actual तरीका हमको नहीं आता है ना अगर आप diagram देखो तुमको feel भी हो रहा है कि हाँ इस line में पॉइंट होगा 1,1 के आसपास या शायद 1,1 ही होगा जिससे कि यह closest distance बन करके आएगा और इस रूट 3 by 2 यह बहुत ही जाथ हो छोटा है इस वह समने इसको eliminate कर दिया ठीक है ना बाकी तो बस यही बात है अधर आपके वीडियो बसंते हो कि आप जो कुछ चीखा होगा अगर आपने जो कुछ चीखा जो लाइक करना मत भूलना और शेर करना मत भूलना देवागी फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी इस प्लाटफॉर्म का मज़ा उठास के बाकी तो बहुत बहुत धन्यवादी वीडियो देखने के लिए बने रही है